नमस्कार। कक्षा आठ, एक्सरसाइज तीन पॉइंट एक, प्रश्न छः का बी भाग है। इसमें हमें x का मान निकालना है। देखिए बच्चों, यह कोण हमें दिया हुआ है साठ डिग्री और यह कोण हमें दिया हुआ है सत्तर डिग्री। यह कोण है x। ये कोण हमें अंदर नहीं दिया, लेकिन इसका बाहरी कोण, बाह्य कोण हमें दिया हुआ है नब्बे डिग्री। नब्बे कैसे? ये इस एरो से पता लग जाता है ये नब्बे है। तो यदि ये बाह्य कोण नब्बे है तो ये भी तो नब्बे ही होगा, क्योंकि इन दोनों का जोड़ 180 है, सीधी रेखा है तो 180 है, ये नब्बे होगा तो ये भी नब्बे होगा। इसका मतलब इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ नब्बे डिग्री। ठीक है बच्चों, अब हमें x निकालना है। तो देखो इसके चारों कोणों का योग कितना होगा? 360, क्योंकि यह एक चतुर्भुज है और हमें पता है एक चतुर्भुज के चार कोणों का योग एक, दो, तीन और चार, चतुर्भुज के चार कोणों का योग कितना होता है? एक, तीन सौ साठ। इसका मतलब x plus सत्तर डिग्री प्लस साठ डिग्री प्लस नब्बे डिग्री यह बराबर होगा तीन सौ साठ डिग्री के। ठीक है बच्चों, तो देखिए x plus सत्तर और साठ होता है एक सौ तीस, एक सौ तीस में नब्बे प्लस कर दो तो वो हो जाएगा दो सौ बीस, या प्लस करके देख सकते हो, सात छः तेरह नौ बाईस, पीछे जीरो, दो सौ बीस बराबर तीन सौ साठ डिग्री। अब देखिए तीन सौ साठ डिग्री, दो सौ बीस इस एक्स के साथ प्लस हो रहा है, उधर जाएगा बराबर के उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो x कितना आ गया, तीन सौ साठ में से दो सौ बीस को माइनस कर देते हैं, जीरो में से जीरो माइनस किया जीरो, छः में से दो माइनस किया चार, तीन में से दो माइनस किया एक, एक सौ चालीस डिग्री। इसका मतलब x का मान कितना आ गया है हमारे पास, एक सौ चालीस डिग्री आ गया है। आशा करता हूं आपको यह वीडियो समझ आया होगा अच्छे से, ठीक है। और इसमें कुछ भी नहीं था, सिर्फ हमने एक ही चीज़ का ध्यान रखना था कि ये नब्बे डिग्री बाहर का कोण दिया हुआ था, तो हमने ये देखा कि ये बाहर का कोण नब्बे है तो अंदर वाला कोण भी नब्बे होगा। तो चतुर्भुज के तीन कोणों का हमें पता था, चौथा हमने निकाल दिया क्योंकि चारों कोणों का योग तीन सौ साठ होता है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्न के बाकी भाग देखने के लिए मेरे अन्य वीडियोस को ज़रूर देखिए और लाइक भी कीजिए। धन्यवाद।